आज हम देखने वाले हैं ये वायरल स्क्रबर बहुत ज़्यादा छाया हुआ है इंटरनेट पर। क्या ये रियली ऐसे ही वर्क करता है? तो आज हम इसे ट्राई करने वाले हैं। इसे मैंने मंगा लिया है अमेज़ोन से। ये जो इंटरनेट पे वायरल होते हैं, क्या ये रियली में ये वर्क करते हैं या नहीं, मैं अपना ऑनेस्ट रिव्यू आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए यहाँ पे हम इसे ओपन कर लेते हैं। आप इसे अमेज़ोन से मंगा सकते हो। इसका लिंक आपको मैं दे दूँगी, जहाँ पे आप कमेंट करोगे वहाँ पे आपको इसका लिंक मिल जाएगा। तो देखिए इस तरीके के होते। तो इसमें मुझे 10 पीस मिले थे। इसमें आपको तीन भी मिल जाएंगे, पाँच भी मिल जाएंगे। अगर आप यहाँ पे 10 से 20 पीस मंगाते हो तो आपको थोड़ा सा चीप मिलेगा। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे कट कर लिया है, दस का पीस मैंने मंगा लिया है। तो अब इसे हम देखते हैं क्या ये रियली में वर्क करता है कि नहीं। तो देखिए इसमें से एक मैंने ले लिया है। देखने में तो बहुत ज़्यादा मुझे सॉफ्ट लग रहा है, हाथों में भी कुछ रैशेस वगैरह इससे नहीं हो गए मुझे लग रहा है ऐसा। तो यहाँ पे इसे मैं ऐसे ही फोल्ड कर लूँगी। तो चलिए इसे हम बर्तन को क्लीन करके देखते हैं क्या रियली में ये वर्क करता है कि नहीं। तो यहाँ पे आपको कोई भी जेल ले लेना है। ये है मेरा जेल डालने का बॉक्स। अगर ये आपको पसंद आया तो इसके ऊपर भी एक वीडियो बनाऊंगी, बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। अगर इसमें आपने जेल रखा तो बिल्कुल भी यहाँ पे ज़्यादा यूज़ नहीं होता है। तो इसे आपको थोड़ा सा गीला पहले कर लेना है। जो भी आप लिक्विड यूज़ करते हो बर्तन क्लीन करने के लिए उसे आपको ले लेना है। और इसे आपको ऐसे ही जैसे आप बर्तन क्लीन करते हो वैसे ही आपको यहाँ पे क्लीन कर लेना है। तो ये तो बहुत ज़्यादा अच्छा वर्क करता है। पर हम यहाँ पे देखेंगे जो चाय के बर्तन होते हैं, दूध के बर्तन होते हैं, उसमें हम इसका यूज़ करेंगे कि ये कितनी अच्छी तरीके से वर्क करेगा। तो चलिए यहाँ पे बर्तन को हम क्लीन कर लेते हैं। ये चाय का बर्तन है। चाय के बर्तन को क्लीन करने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। तो चलिए इसे मैं धो लेती हूँ। धोने के बाद आपके साथ शेयर करती हूँ। आप खुद ही देख सकते हो मैंने यहाँ पे बिल्कुल भी कट नहीं किया है। आप एक बार इसे मंगवा के भी देख सकते हो। तो देखिए कितनी अच्छी तरीके से ये वर्क किया है चाय के भगोने के ऊपर। तो यहाँ पे हम दूसरे भगोने को भी देखते हैं क्या रियली में उसे भी क्लीन करता है। ये भी चाय वाला ही है। तो देखिए बिना सपोर्ट के मैं इसे घिसते जा रही हूँ, बिना ज़्यादा प्रेशर लगाए। तो देखिए ऐसे नॉर्मल से आपको घिस लेना है। और इससे क्या हो रहा है, हाथों पे भी मुझे ज़्यादा प्रेशर नहीं फील हो रहा है, नहीं तो हाथों पे बहुत ज़्यादा प्रेशर फील होता है जो हम नॉर्मल वाला स्क्रबर यूज़ करते हैं। तो तो चलिए इसे भी मैं धो लूँगी और आपके साथ रिज़ल्ट शेयर करूँगी। तो चलिए ये देख सकते हो कितना अच्छी तरीके से ये क्लीन हो गया है। जो वायरल हैक होते हैं वो सारे ही गलत नहीं होते हैं। तो इसे मैंने थोड़े से नल भी क्लीन कर लिए, थोड़ी सी टाइल भी मैंने क्लीन कर लिया है ताकि आपको ताकि आपको अच्छी तरीके से क्लियर हो सके, आपका जो हार्ड अर्न मनी है वो बिल्कुल भी वेस्ट ना हो। इसे आप आराम से मंगा सकते हो, मेरी तरफ से पूरी तरीके से हाँ है, क्योंकि ये बहुत अच्छा वर्क करता है। अगर आपने दस का पैक मंगा लिया तो आपको अराउंड पाँच छः महीने तो ये चल ही जाएगा, अगर आपने अच्छी तरीके से यूज़ किया तो। तो इसका लिंक आपको मिल जाएगा जहाँ पे आप कमेंट करते हो। और इसे आप धोने के बाद इसे सुखा भी सकते हो। तो इससे क्या होगा, इसमें से बिल्कुल भी स्मेल नहीं आएगी। जो दूसरे हमारे स्क्रबर होते हैं उसमें क्या होता है, थोड़े से चावल फंस जाते हैं, जो भी खाना है उसी में फंस जाता है। तो देख सकते हो ऐसे वाले स्क्रबर में खाना थोड़ा फंस जाता है। जो दूसरे होते हो बहुत जल्दी जल्दी हमें बदलना पड़ता है। तो प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को फॉलो ज़रूर कीजिए। मुझे एक फॉलोअर से बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। तो चलिए मिलते हैं।